Hello you all my lovely buddies, a very warm welcome to you all. जो घूमना फिरना सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं उन्हें दुनिया में कभी भी कहीं पे भी भेज दिया जाए and they are ready to travel. Yes, तो अगर आप ट्रैवल फ्रीक है और अगर आपको नेचर से बहुत ज़्यादा प्यार है, if you are looking forward, अगर आप ये देखते हैं कि कैसे नेचर में कितने चेंजेस आ रहे हैं and you have some sympathy over that as well as empathy भी है तुम्हें, तो ये चैप्टर है आपके लिए। This chapter is only for you to make you aware about the things which are going on. जो सारी चीज़ें एटमॉस्फेरिक चेंजेस लेके आ रही है, जो सारे हम लोग देख रहे हैं आजकल डिप्लीशंस एंड ऑल, वो क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, उसका इम्पैक्ट क्या है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे in this chapter. I am your English educator Pooja Sharma and the chapter is from your book in English की vistas बुक से है और इसका नाम है journey to the end of the earth. You know when I first encountered this thing, जब मैंने पहली बार ये रीड किया था journey to the end of the earth, तो मैंने कहा कि ये तो चैप्टर ऐसा लग रहा है जहां मुझे मीनिंग लग रहा है कि अब अर्थ का अंत होने वाला है, right. Then when I read this chapter then I get to know कि ये तो अर्थ के एंड पॉइंट की बात कर रहा है। सो, देखो, जब टॉपिक का नाम भी दिया जाता है, when there is some topic और some name of the chapter is put there, तो वहाँ पे भी कितने सारे हम uh, अपने uh, सारी सोच लगाते हैं, वी थिंक अबाउट दैट कि क्या क्या हो सकता है। तो यहाँ पे दो मीनिंग्स लगते हैं, दोनों ही मुझे लगता है प्रॉपरली बिल्कुल सही बताए गए हैं। They are used correctly that it can be the end of the earth because we are human beings, we are taking that way only. हम वहीं पे जाना चाहते हैं जहाँ पे हम खुद ही इस journey को अंत कर देंगे and the earth will be like that, you know very well. And the second one is the earth uh, journey to the end. Okay, end मतलब the uh, south pole, north pole, ऐसे सब सुना है ना आपने, तो अर्थ का जो एंड पार्ट है वहां पे लेके जाएंगे। देखो, अगर you are like moreover आप इंडिया में घूमते हैं करते हैं, तो हम इंडिया के सारे डायरेक्शंस में जाकर के मूव करना, वहाँ जाकर के एंजॉय करना बहुत पसंद करते हैं, बिकॉज वहाँ नेचुरल है, सीनिक व्यूज़ है एंड ऑल। बट यहाँ पे जो हमारी ऑथर है वो हमें लेके जाएंगी ग्लेशियर्स की तरफ, आइलैंड की तरफ। वाई वाई बिकॉज उनका एक पूरा का पूरा, जैसे हमारे रिसर्चेज होते हैं, हमारे को लेके जाया जाता है बाहर एक्सपेंडिचर के लिए, उसी तरीके से ये भी यहाँ पे आई हैं। एंड ये है पार्ट एंटार्क्टिका का, जहाँ पे इनको स्कूल की तरफ से, किसकी तरफ से, स्कूल की तरफ से लेके जाया जाता है। So in our school as well हमें एक्सपीडिशंस के लिए लेके जाते हैं ना, एक्सपीडिशन कराने के लिए ले जाते हैं, कभी एजुकेशनल टूर्स के लिए लेके जाते हैं। देर हमारा जो हमारा मोटो क्या होता है, हमारा मोटो तो होता है सिर्फ एंजॉय करेंगे, फ्रेंड्स के साथ में घूमने फिरने खाने का टाइम मिलेगा। But the motto behind that real motto जो होता है वो आपको जो अपकमिंग जनरेशन है उसको इस लायक बनाना, उनको इस, इसके लिए सोच लाइक डेवलप करना and to make them aware that how you can change the policies, how can you change your views, और आप अपकमिंग जो जनरेशन्स हैं वो इसके बारे में सोचते हुए सारी चीज़ों को वर्कआउट करेंगे। So this is the chapter where we are going to talk about Tishani Doshi. Okay, Tishani Doshi है, जोशी नहीं है, फाइंड इट आउट। करेक्ट जो होती है इन्फॉर्मेशन वही मैं हमेशा ले आती हूँ। सो शी इज तिशानी दोषी। जानते हैं इनके बारे में। Tishani Doshi, she was born on 9 December 1975 in Chennai. Okay, ये क्या है? She is Indian poet as well as journalist as well as dancer. In 2006, ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट आता है, she won the Forward Prize. किसके लिए? उनकी डेब्यू पोएट्री बुक थी countries of the body. So it is really important, अगर आपको थोड़ा सा याद रहता है तो ऑथर के बारे में इतना तो जानना ज़रूरी होता है। भाई तुम्हारे लिए पूरी मेहनत करके उन्होंने एक स्टोरी लिखा है, तुम उनके बारे में इतना नाम और ये भी नहीं जान सकते क्या? So this is the thing. Her poetry book God at the door has been shortlisted for the 2021 Forward Prize under Best Poetry Collection category. तो एक को तो मिल चुका है एंड 2021 में भी इनको नॉमिनेट किया गया था for the poetry and that was a God at the door. तो ये तिशानी दोषी हैं। ये इनका actually autobiographical form of writing है, बिकॉज जो यहाँ पे इन्होंने लिखा है वो उन्होंने एक्चुअल में जिया है, मतलब हाँ वो वहाँ एक्चुअल में गई थी और उन्होंने पूरा डिस्क्रिप्शन दिया है इन डिटेल कि ये जो चैप्टर है इसमें हमारी, हम क्यों गए थे, हमारे को क्या, कौन लेके गया था, who was the head, everything I will tell you. But before that you have to like this session, subscribe कर लिया है तो सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा, नहीं किया है तो ज़रूर से करना है। कमेंट्स में बताना है आपको ये चैप्टर कैसा लगता है, मेरा पढ़ाने का तरीका कैसे लगता है, what you want in upcoming classes, and definitely share with everyone, क्योंकि ये वन शॉट एग्जाम से पहले बहुत काम आने वाला है। Okay, so let's get started. यहाँ पे अगर मैं कैरेक्टर्स की बात करती हूँ तो मेनली एक दो ही कैरेक्टर है, बट हम तिशानी दोषी को ही सेंटर ऑफ द इस स्टोरी को रखते हुए आगे बढ़ेंगे। This this chapter is all about expedition, as I told you कि इनको लेके जाया जा रहा है कहाँ पे, एक रिसर्च पेपर है इनका, उसके थ्रू इन्हें बाहर लेके जाएँगे। So here is journey to the end of the earth and it is about the author travelling to Antarctica. देखो हम लोग क्या देखते हैं, हम ना बहुत सारी ऐसी मूवीज देखते हैं जिसमें हमें, या व्लॉग्स देख लो भाई, मूवीज ना कहो तो तुम व्लॉग्स कहो। आजकल ज़्यादातर व्लॉग्स वही चलते हैं जहाँ पे आ, कोई ना कोई नई जगह पे आपको ट्रैवल करवा रहे हैं, वो ट्रैवल करके आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें सीनिक व्यूज़ दिखाते हैं, आपको नेचर के बारे में बताते हैं, वहाँ का क्या सबसे अच्छा फूड है, ये सारी चीज़ें बताते हैं आपको। सो ये ट्रैवलॉग्स होते हैं, what are these called as travelogues. But यहाँ पे ये जो ट्रैवल के बारे में लिखा है इन्होंने, ये रिटर्न फॉर्म में है, दैट्स द ओनली। अब आपको अपने ऊपर बिलीफ रखते हुए and you have to imagine everything. I have some pictures as well to share with you ताकि आप उसे विजुअलाइज कर सके। सो, जैसे आप ट्रैवलॉग को देखते हैं और आप एकदम मेस्मराइज हो जाते हैं, आई वुड डेफिनेटली से कि यहाँ पे मेस्मराइज होंगे, but definitely you will be like more aware about what to do and what not to do. You will be more energetic.
and having conscience कि हमें क्या करना चाहिए और कैसे ही इस, अ, हम एनवायरनमेंट को सेव कर सकते हैं। Because you know very well कि हमने human beings, as human beings we are not at all, we don't concern about the things which naturally occurs, और हम सारी चीज़ों को ख़त्म करने में ही लगे रहते हैं। So this is more over, uh, giving you a knowledge कि आपको अवेयर रहना है। Okay, let's get started. So it is about the travelling to Antarctica. सबसे पहले ये एंटार्क्टिका वाला पार्ट याद रखना, जो साउदर्न मोस्ट पार्ट है किसका, the southern most part of the earth. तो एंटार्क्टिका क्या है, साउदर्न मोस्ट पार्ट है। When the, when the author travels to Antarctica with the high school students, so ये कब इन्हें ले जाया गया, when she was, uh, in her high school, तब वो उनको वहाँ से स्कूल की तरफ से लेके गए थे on board on a Russian vessel. और उस रशियन वेसल का नाम is really very important for you. तो मैंने हर एक लाइन आपके लिए जहाँ से क्वेश्चन आ सकता है वैसे ही लिखी हुई है। यहाँ पे आपको हर एक लाइन में आपको एक क्वेश्चन आता हुआ दिखेगा, चाहे वो एमसीक्यू फॉर्म में हो, चाहे वो ल-, अ, डिटेल्ड में भी हो सकता है। So the name of the Russian vessel was Akademik Sokolsky. Okay, तो ये आपको याद रखना है। रशियन वेसल, रशियन वेसल का नाम क्या है, अकादमिक सोकोलस्की। और उसके अलावा उनके एक हेड थे, हेड का नाम भी मैं आपको बता देती हूँ, जो हेड थे उनका नाम भी अभी आएगा। सो मेनली ये हेड है वही इनको लीड करते हैं और सब जगह लेकर के जाते हैं। So first of all, uh, Antarctica का आपके सामने this is the map and you just go through this map, आपको सब अच्छे से समझ में आएगा। एंड यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ग्लेशियर्स, आइस ही दिखती है और कुछ नहीं दिखता है। So this is the west Antarctica, this is the east Antarctica and ये साउथ पोल मैंने बोला था ना, इंडिया सॉरी, uh, अर्थ है, अर्थ में north pole and south pole, south pole में जाकर के आपको एंटार्क्टिका दिखाई देता है। So it is the end part, that's why the chapter names journey to the end of the earth. Here is the name of the, uh, head, ये है हेड जॉफ ग्रीन। ओके, ये तो नाम है Geoff Green, he is the head जो कि लीड कर रहे हैं। Moreover, Jeff Green is the one who takes interest in taking students on the educational trips. Okay, through this helps them discover the end of the earth. And what he wanted to do, he wanted the students to discover the end of the earth and in both the ways. जैसे मैंने आपको पहले बताया दोनों तरीके से, एक तो हम बात कर सकते हैं फिजिकली अगर अर्थ के एंड में जाना, और दूसरा कैसे ह्यूमन बींग्स जो है वो अर्थ को एंड की तरफ लेके जा रहे हैं। Now we are talking here about some Antarctica part. तो अंटार्कटिका का सिंपल इकोसिस्टम है, बहुत ही सिंपल इकोसिस्टम है वहाँ पे, अगर क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर लोग रहते ही नहीं है, दे कांट सर्वाइव बिकॉज वहाँ पे सब ही सब ब-, अ, बर्फ है, everything there is only, only what like, uh, बर्फ ही बर्फ है, आइस ही आइस है वहाँ पे, तो ज़्यादातर लोग वहाँ रहते नहीं है। But even people they don't live there, still the impacts of, uh, human activities can be seen there. वहाँ पे देखी जा सकती है, चाहे वहाँ पे लोग नहीं रहते हैं लेकिन कहीं और के जो इम्पैक्ट्स हैं बिकॉज ऑफ दैट ग्लोबली सारा अकर हो जाता है, सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, एंड दैट्स वाई एंटार्क्टिका पे भी इम्पैक्ट देखने को मिलता है। ओके, इट लैक्स बायोडाइवर्सिटी, यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी नहीं है, and, uh, hence Antarctica is the perfect place to study how little changes in the environment can have big consequences. तो एंटार्क्टिका जो है ये जाकर के पढ़ना, वहाँ पर जाकर रिसर्च करना, फाइंड आउट करना कि कैसे एक छोटा सा चेंज लाने की वजह से भी पूरी चीज़ों में उसके रिजल्ट्स में कितना चेंजेस आ सकता है। Okay sir, this chapter, this chapter if I would say this chapter is divided into three parts. कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है ये चैप्टर? थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। ओके, सो, uh, आपको हर एक चीज़ को बहुत आराम से समझना है कि ये थ्री पार्ट्स में कैसे कैसे क्या चीज़ें बताई गई है। एक बार तो बताया गया है कि हिस्ट्री के बारे में, जैसे एक बार बताया गया है आपको लाइक हिस्ट्री के बारे में। ओके, एक हिस्ट्री के बारे में बताया गया है। The second one is about this place only, और उसमें बताया है walk on the ocean. The last one is walk on the walk on the ocean. Okay, and the next one, second one is human impact. क्या है ह्यूमन इम्पैक्ट? कि हिस्ट्री पर पढ़ेंगे पहले हम, फिर पता चलेगा कि ह्यूमन का इम्पैक्ट कैसे रहा है, यानी कि ह्यूमन की जो एक्टिविटीज़ है उसकी वजह से क्या-क्या देख सकने को मिलता है, वहाँ पे कितनी सारी चीज़ों में चेंजेस आए हैं। And then we can say the walk on the ocean, why they walked on the ocean, it's very cute and little one. Okay, so ये सारी चीज़ें आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे। Then let me tell you once more कि if you still haven't share this session, please share this session ताकि सबको ही मज़ा आ जाए। ओके, नाउ मैंने जैसे आपको बताया, uh, यहाँ पे एक प्रोग्राम चल रहा है and the name of the program is student on ice. Okay, ये याद रखना प्रोग्राम का name, program name very important for you. Program name जिसमें uh, Tishani Doshi with all the other students यहाँ पे आई हैं एंड हेड कौन है? जेफ ग्रीन है। और क्या है ये एक रिसर्च है, basically it is what about a research, और जहां पे वो एंटार्क्टिका में गई हैं and that name is student, sorry study students on ice. Okay, students on ice, ये नाम भी आपको याद रखना है। All the important things I will let you know, जैसे जैसे आती जाएगी वो सारी चीजें मैं आपके साथ में शेयर करती जाऊंगी। So here it is, let's get started with part of history. Okay, part of history की बात करने से पहले लेट मी टेल यू कि जो ये रशियन ट्रिप उन्होंने स्टार्ट किया, ये जो रशियन ट्रिप उन्होंने स्टार्ट किया था, इस रशियन ट्रिप को स्टार्ट करने में उन्हें हंड्रेड ऑफ आवर्स लगे। कितने? हंड्रेड ऑफ आवर्स। कितने घंटे लगे? सौ घंटे अराउंड लगे। एंड ये सौ घंटे कैसे? कभी उन्होंने लाइक ऑन रोड, कभी बाय प्लेन, कभी आ, उन्होंने लाइक शिप के थ्रू, तो इस तरीके से अलग अलग मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू हंड्रेड आवर्स की जर्नी करने के बाद में they went to the place, और वो कौन सी जगह है? एंटार्क्टिका है। Okay, now part of history, the author talks about Gondwana land. Okay, अगर आपको गोंडवाना लैंड के बारे में नहीं पता है, let me share you this picture. ये पिक्चर पहले आपके क्लियर होना जरूरी है, एसएसटी में जरूर से पढ़ा होगा आपने गोंडवाना लैंड के बारे में एंड ऑल, नहीं पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो पहले अगर हम बहुत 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 पहले एंशिएंट टाइम की बात करते हैं, इन द एंशिएंट टाइम पेंजिया नाम की होता था, मतलब अर्थ पे क्या होता था, पेंजिया होता था। उस पेंजिया के अंदर क्या हुआ, बाद में डिवीजन हो गया, यानी सेपरेट हो गए, और सेपरेट होके वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गए। इस तरीके से डिवाइड हो गए कि yes if we want to join them तो अभी भी वो जिगसॉ की तरह वापस से ज्वाइन हो सकते हैं। So firstly it was only जो अर्थ है वो पूरा पेंजिया से था, एंड देन ये डिवाइड हुआ दो लैंड्स में, जैस, जैसे क्या कहते हैं Angara lands and Gondwana lands, okay. और बीच में जो एक सी आ गई जिसे टेथिस सागर की सी कहा जाता है, इन इंग्लिश वी से टेथिस सी, ओके। इन दोनों के बीच में जो आया है वो that was a liquidy part जो आप टेथिस सागर के नाम से जानते हैं। And this is the Gondwana land, जहां इंडिया में भी आपको ये वाला गोंडवाना लैंड का काफी सारा पार्ट दिखाई देने को मिलता है। Okay, so where we are talking about Gondwana land, when we talk about this thing we get to know that a giant amalgamated southern supercontinent that existed 650 millions where 650 million years ago. तो आपको ये याद रखना है द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ये गोंडवाना लैंड जो एग्जिस्ट करता था ये 650 मिलियन इयर्स अगो से, ये पॉइंट यहाँ पे again let me mark this very important for you. अब ये it was centred रफली अराउंड प्रेजेंट डे अंटार्कटिका। ये कहाँ है हमारे पास में, गोंडवाना का नाम क्यों आया? अगर क्वेश्चन आता है आपके पास में गोंडवाना का या अंटार्कटिका अगर पूछा जाए दैट 650 मिलियन ईयर्स अगो की बात की जाए तो अंटार्कटिका किसका पार्ट था, तो गोंडवाना का पार्ट था। ये आपको याद रखना है। That's why I have showed you this picture. Now this journey to Antarctica was an attempt to understand the formation of countries, कैसे फॉर्मेशन हुआ कंट्रीज का, and find out about our origins और हमारा origin, because history if we are talking about तो डेफिनेटली हमारा ओरिजिन, उद्गम कैसे हुआ है, कैसे कंट्रीज डेवलप हुई, ये सारी बातें जानने के से ही रिलेटेड होता है। इंडिया हैड पुश्ड, देखो ये आ गया, northwards into Asia to form the Himalayas. जब ये जब दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ था, तब जब डिवाइड हुआ तो किस टाइप में चला गया इंडिया, इंडिया चला गया था नॉर्थवर्ड्स में, एंड नॉर्थवर्ड्स में एशिया आता है, नॉर्थवर्ड्स का जो एशिया वाला पार्ट है उसमें जाकर के हिमालय फॉर्म हो गया था। That's the important point again here. हर एक जो चीजें हैं यहाँ पे देखिए, everything is factual. Basically if you want कि यहाँ पे आपको बहुत अच्छी सी स्टोरी मिलेगी जहाँ पे लाइक खाने पीने के बारे में और उनके एडवेंचर्स के बारे में पता चलेगा, या definitely we will get to know adventures, adventures तो हैं इनके यहाँ पे, but moreover we will get to know the knowledge और जो फैक्चुअल बातें हैं वो सारी फैक्चुअल बातें यहाँ पे चलने वाली हैं। नाउ अब अगर हम बात करते हैं साउथ अमेरिका के बारे में, ओके, सो, uh, जैसे गोंडवाना के बारे में मैंने आपको बताया कि गोंडवाना लैंड जो है वो प्रायर टू ह्यूमन रेस तब से है, ओके, तब से गोंडवाना लैंड है। Now South America had drifted, South America किस तरफ चला गया, North America to form the Drake Passage which created a cold circumpolar current to keep Antarctica freezed at the bottom of the world. So यहाँ पे आपको पता चला वाई मैंने बताया है हिस्ट्री का पार्ट कैसे बना। So it was Pangaea, Pangaea से फिर बाद में अंगारा एंड गोंडवाना, फिर गोंडवाना की भी अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया तो हिमालयाज की तरफ हो गया, and if we talk about South America and North America, so उनकी वजह से यहाँ पे क्या हुआ, अंटार्कटिका में फ्रीज हो चुका है वो at the bottom of the world.
Spending 2 weeks in Antarctica was overall a chilling prospect for her. अब वहाँ पे स्पेंड करना है उसको, कितना क्या स्पेंड करना है, स्पेंडिंग 2 वीक्स, 2 हफ्ते वहाँ रहना जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बर्फ एंड यू फाइंड नथिंग, वहाँ पे आपको उसके अलावा कुछ भी मिल, नहीं मिलेगा। तो क्या आप सोच के ही परेशान हो जाओगे भाई। हम जब अगर हमारे यहाँ पे भी इंडिया में भी if we go to Ladakh and that area, तो भाई एक वीक का भी हम लोग नहीं झेल पाते, इतनी ज़्यादा ठंड होती है। और जो हाइट होती है वहाँ पे, उस हाइट को भी हम लोग नहीं कर पाते, उसके साथ में कोप विद नहीं कर पाते। और क्या होती है कि लोग आधे से ज़्यादा लोग फेंट होना और इस तरीके से शुरू हो जाते हैं। सो यहाँ पे she had to spend, not only she, the whole troop जिसके साथ में स्टूडेंट्स भी थे, तो वो वहाँ पे दो वीक्स के लिए स्पेंड करने थे। It contains 90% of the Earth's ice volume. Antarctica में कितना परसेंट है? 90%. एंटार्क्टिका में आइस वॉल्यूम कितना है? 90% है। मतलब सोच लो 10% जगह ही मिलेगी आपको फ्री, बाकी 90% आइस है। And has no human markers like trees और बिलबोर्ड्स थ्रू आउट द कॉन्टिनेंट। और वहां पे आपको पूरी जगह कुछ नहीं मिलेगा, मतलब ऐसा आपको ह्यूमन इंपैक्ट नहीं दिखेगा कि यहाँ पे इंसान रहते हैं, कोई बिलबोर्ड्स नहीं लगे हुए हैं, कोई ट्रीज वगैरह भी नहीं है वहां पे, nothing you can find it out. So this is the place and uh, look at the picture. This picture clearly uh, identifies and tell us कि कैसे 90% जो है only ice was there. Okay, moving ahead. तो हमने हिस्ट्री जान ली, हिस्ट्री में हमने इंडिया जाना, हिस्ट्री में हमने अमेरिका जाना एंड how Antarctica formed ये जान लिया हमने। ये पूरा पूरा आपके लिए वेरी मच इंपॉर्टेंट था क्योंकि पार्ट ऑफ द हिस्ट्री से क्वेश्चन आता है। नाउ ह्यूमन इम्पैक्ट की तरफ चलेंगे। ह्यूमन इम्पैक्ट कैसे है, मतलब एंटार्क्टिका जहाँ पे अगर आप देखते हो बायोडाइवर्सिटी नहीं है, वहाँ पे ह्यूमन्स रह नहीं सकते, फिर भी वहां पे ह्यूमन इंपैक्ट कैसे देखने को मिलता है, क्या चीजें हैं जो वहां पे, जैसे वी नो वेरी वेल कि ग्लेशियर्स जो है, आइस जो है वो बहुत ज्यादा पिघल रही है। तो all in all if we are not living there but still हमारी वजह से वहां पे भी गड़बड़े हो रही हैं, we are spoiling that area वैसा। So the author says that humans have been on this place for only 12,000 years and have managed to create havoc with their ambitious dreams of development. तो यहाँ पे बताया गया है कि भाई हम ना, हम क्या करते हैं, बहुत एम्बिशियस हो चुके हैं ह्यूमन बींग्स जो है, ह्यूमन रेस की बात की गई है, ह्यूमन रेस क्या हो गई है, बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हो चुकी है and we want to fulfil all our needs, और उसकी वजह से यहाँ पे हवॉक छा गया। Limitless burning of the fossil fuels. Yes, I want to tell you about two, three, uh, two, three things. देखो जब हम यहाँ पे बात करते हैं ह्यूमन uh, इम्पैक्ट की, तो एक बात आएगी आपके फॉसिल फ्यूल्स के बारे में। Fossil fuels which are really very important to know कि कैसे फॉसिल फ्यूल्स का दिक्कत आया है। And the second we I can say जो रैपिड इंक्रीज हुआ है ह्यूमन पॉपुलेशन में, the rapid increase in human population is it might be written, तो मैं आपको लिख देती हूँ यहाँ पे rapid increase in rapid increase in human population, उसकी वजह से हमारा फ्यूल जो फॉसिल फ्यूल्स कंजप्शन है वो भी बढ़ गया है। तो rapid increase in human population, ये भी एक ह्यूमन इम्पैक्ट डालता है, बहुत बड़ा ह्यूमन इम्पैक्ट डालता है ये। ओके, नाउ तो fossil fuels has increase the levels of carbon dioxide. यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात आ चुका है आपके लिए। क्या है इंपॉर्टेंट यहाँ पे कि लिमिटलेस बर्निंग की जा रही है हमारी तरफ से, और हम लोग क्या बर्न कर रहे हैं, फॉसिल फ्यूल्स बर्न करना है, चाहे हम खाना बनाने के लिए बात करते हैं, चाहे हम इधर से उधर ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, एनी मोड ऑफ, uh, ट्रांसपोर्टेशन तो हम लोग यूज़ करते हैं, लाइक फॉसिल फ्यूल्स का यूज़ होता है, ठीक है। वहाँ उसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसका लेवल इंक्रीज हो रहा है in the atmosphere. And climate change is an important part of the environment debate, and Antarctica is a crucial part of it because it holds half million year old carbon records in its layer of ice. मतलब आप सा-, सोच सकते हो कि उसकी आइस में अभी भी कार्बन रिकॉर्ड्स पाए जाते हैं। It is around half million years old. कितना हाफ मिलियन ईयर्स ओल्ड के जो कार्बन के, आ, हम बोल सकते हैं पार्टिकल्स हैं, they can be found there in the layers of ice. तो ये यहाँ पे ह्यूमन इम्पैक्ट का इतना बड़ा चीज़ यहाँ पे हमारे साथ में शेयर किया गया है। देखो इट्स, uh, इट्स वेरी, uh, ईजी कि मैं आपको आकर के सीधा सीधा स्टोरी के फॉर्म में समझा दूं, but the actual questions don't come from that, तो फिर आपके लिए मज़ेदार नहीं होगा। यू कैन फाइंड एनीवेयर कि आपको ये च-, चैप्टर जो है वो स्टोरी फॉर्म में समझा दिया गया है। स्टोरी फॉर्म में समझाने से आपके क्वेश्चंस क्रैक नहीं होंगे, और क्वेश्चंस क्रैक कैसे होंगे, इस तरीके से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सारे मैं आपको समझा दूँ। कुछ कुछ जो चीज़ें होती है जो जोग्राफिकल होती है, कुछ हिस्ट्री पार्ट वाला होता है, तो हमारे लिए डिफिकल्ट होता है वैसे भी लर्न करना, बट आपको एनी हाउ फैक्ट्स को याद रखना है, तभी आपको मार्क्स गेन होंगे। अदरवाइज आप स्टोरी सुन रहे हो, एनिमेटेड कुछ देख रहे हो, उससे आपके मार्क्स गेन नहीं होने वाले हैं। That is important for you to understand. Okay, so on this note let's go ahead. The author was working on a program, जैसे मैंने आपको बताया, स्टूडेंट ऑन द आइस, और वो क्या था, इस, अ, श्लोकिया विद स्टूडेंट्स ऑन आइस, ये रहा स्टूडेंट ऑन आइस। जॉफ जो थे उन्होंने ऑफर किया था फ्यूचर पॉलिसी मेकर्स, जो हम कह सकते हैं नेक्स्ट जनरेशन है, जो लाइफ चेंजिंग, अ, एक्सपीरियंस ले रहे थे वहाँ पे, at an age when they were ready to absorb, learn and act. So वो उनका पी-, वहाँ पे लाने के पीछे वजह क्या थी भाई, उन्होंने सीधा सीधा बोला दैट मैं यहाँ पे सेलिब्रिटीज को ले आता, लाइक जॉफ ग्रीन कहते हैं कि भाई मैं यहाँ पे सेलिब्रिटीज को ले आता एट दिस प्लेस, तो ये इतना नहीं होता because they are very much busy in their life first thing, and they didn't have any concern, they didn't have any concern for these things. उनको कोई कंसर्न नहीं है सेलिब्रिटीज को, और उन्होंने अपनी लाइफ में इतना कुछ कर लिया है कि वो इस बारे में कोई ध्यान नहीं देते हैं। सो दैट्स वाई यहाँ पे दो तीन पॉइंट्स को क्लियर करते हुए ही सेड दैट कि इसलिए मैं स्टूडेंट्स को यहाँ पे लाया हूँ because they are policy makers and they are upcoming generation, और वो लाइफ में आगे इन, uh, अर्थ के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सोचेंगे, कुछ पॉलिसीज बनाएंगे and they will bring the changes, और इसी वजह से उन्होंने स्टूडेंट्स को यहाँ पे लाने का सोचा था। <clears throat> ओके, नाउ मूविंग अहेड, So they are future makers and planned doing. The reason why the program was so successful was that being near the South Pole always affected people in some way. ये जो है ये क्यों सक्सेसफुल हुआ, why it was successful, जो ये इनका, अ, रिसर्च प्रोग्राम था ये इतना सक्सेसफुल क्यों हुआ student on ice, just because क्योंकि ये साउथ पोल के नियर था, इस, इस वजह से यहाँ पे, अ, इनके लिए, अ, जाना अफेक्टेड, अ, हो गया। He's, uh, the simple ecosystem and the lack of biodiversity in Antarctica make it easy for us to study how minor changes in environment can have big re-, uh, repercussions. Repercussions means results, okay? Results के बारे में, मतलब उनका आउटकम के बारे में बताया गया है। सो, जो सिंपल इकोसिस्टम है और यहाँ पे lack of biodiversity, where we are talking about Antarctica की ही बात कर रहे हैं, यहाँ पे बहुत सिंपल इकोसिस्टम है, कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है इसके अंदर क्योंकि बायोडाइवर्सिटी की भी लैक है, यहाँ पे कमी है, तो इसकी वजह से यहाँ पे स्टडी करना बहुत ही ईजी हो जाता है। और जो छोटे-छोटे से माइनर, माइनर से जो चेंजेस है वो एनवायरनमेंट में आकर के कितना बड़ा रिजल्ट ले आते हैं वो देखना भी इन स्टूडेंट्स के लिए बहुत, अ, आसान हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल दिया था, further depletion of the ozone layer could disturb the activities of phytoplankton. आपको पता है phytoplankton, it is a kind of, uh, हम बात कर सकते हैं, अ, मतलब हम क्या कहते हैं, जैसे, अ, एक्वाटिक रीजन के अंदर पाए जाने वाले जो प्लांट्स होते हैं वो है यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन। अब फाइटोप्लैंक्टन को भी क्या चाहिए होती है, जैसे फोटोसिंथेसिस के थ्रू, अ, सन की चाहिए, रेज चाहिए होती है, और देन ही ओनली देन क्या कर सकते हैं, वो अपना फूड बना सकते हैं। अब वो ये जो पूरी लाइफ साइकिल है, सॉरी फूड साइकिल की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे, ये जो पूरी फूड साइकिल है इसको भी डिस्टर्ब कर देते हैं हम। हमें नहीं पता है, human beings are not aware of all this, but we definitely do directly indirectly, uh, have this type of impact on that. तो यहाँ पे उसी में बताया, एक एग्जाम्पल ओजोन लेयर का बताया है कि ओजोन लेयर में डिप्लीशन की वजह से क्या हो सकता है, वो एक्टिविटीज, किसकी एक्टिविटीज, फाइटोप्लैंक्टन, नाम याद रखना, very important it is for you. अब मैं आपको बताती हूँ फाइटोप्लैंक्टन जो है वो किस तरीके से, उम, हम, अ, उसको चेंजेस में खराब कर देते हैं। When we talk about microscopic phytoplankton, तो ये प्लांट्स के, अ, जैसा ही खाना बनाता है, ओके, और प्रोवाइड किसको करता है, साउदर्न, यहाँ पे लिख देती हूँ, okay, provide food, provide food to southern ocean, southern ocean part को क्या करता है, प्रोवाइड करता है food, southern ocean part. Okay, so हमने बात करनी है फाइटोप्लैंक्टन, जैसे कि, अ, प्लांट्स खाना बनाते हैं वैसे यही भी सनलाइट्स जो होते हैं उससे, अ, करते हुए खाना बनाता है। बट जब सनलाइट नहीं पहुँचती है या किसी वजह से, जैसे डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर, इसकी वजह से ये सारी चीज़ें खराब हो जाएँगी, तो what it will directly impact, it will directly impact the southern, southern ocean part. और क्योंकि ये यहाँ पे फूड को प्रोवाइड करता है, तो एक बार फूड साइकिल में अगर चेंजेस आ गए, अगर आपने एक जगह कहीं पे भी, अ, फूड साइकिल में से एक पार्ट को भी रिमूव कर दिया तो वो फूड साइकिल पूरी नहीं हो पाती है, which can in turn affect the birds and marine animals of the region, finally affecting the global carbon circle. आ गया समझ में कि किस तरीके से ये ग्लोबल कार्बन साइकिल को इफेक्ट कर देता है। सिंपल सी चीज़ जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं और हमारी वजह से डिप्लीशन हो रहा है ओजोन लेयर में, और उसकी वजह से even in Antarctica as well. हम सिर्फ अपने आसपास में ही देख पाते हैं कि हमने जैसे, अ, लिटर किया, हमने कुछ चीज़ें, अ, फेंक दी है, वहाँ पे मधुमक्खियाँ वगैरह आने लग जाती है, ये सारी चीज़ें बहुत नॉर्मल सी हो जाती है हमारे लिए। हम सिर्फ वो विजिबिलिटीज़ देखते हैं, लेकिन उन विजिबिलिटीज़ को देख के भी इग्नोर कर देते हैं कि ठीक है ना यार, ये तो अभी चली जाएँगी, ऐसा ऐसा करके जो भी चीज़ है। बट जो चीज़ें जहाँ पे एंटार्क्टिका रीजन है, जहाँ बायोडाइवर्सिटी भी इतनी नहीं है और वो एकदम सिंपल इकोसिस्टम पे लिव रह रहा है, वहाँ पे भी, वहाँ ऑन that जहाँ पे ह्यूमन बींग्स नहीं सर्वाइव कर सकते हैं, वहाँ तक भी हमारे इम्पैक्ट्स पड़ रहे हैं। It is all about human impact. The next one is walk on ocean. Actually क्या होता है, because of some reason, walk on ocean मतलब ओशन पे चलना। So what happened that when they further move, आगे जब बढ़ते हैं तो बिकॉज ऑफ सम रीजन उनका, uh, जो शिप होता है वो आगे नहीं जा पा रहा होता है, कुछ due to some lack of technicalities और सम, इस वजह से उनका शिप जो है आगे नहीं पहुँच पाता है। तो ये लोग डिसाइड करते हैं कि भाई श-, हम लोग शिप से उतर जाते हैं और क्यों ना हम ओशन पे चल करके आगे बढ़ते हैं। And this is all about that. तो while the author had a number of epiphanies during her Antarctic experience, the best one was when they were asked to walk on the ocean. सारी चीज़ें जब इन्होंने, अ, की, जब वो इस, अ, एक्सपीडिशन पे थी, जब वो इसके थ्रू बाहर, अ, गई थी, तो इन्होंने बहुत सारी चीज़ें एंजॉय की, लेकिन द बेस्ट अगर पूछा जाए तो बेस्ट कौन सा था, वॉक ऑन ओशन था। Before going the participants of the programme were asked to climb down the gangplank and walk on the ocean. जितने कितने मेंबर्स थे याद रखना है, मैंने यहाँ पे डेलिबरेटली लिखा है ऑल 52 मेंबर्स, दैट्स वाई आपको याद रहेगा कितने मेंबर्स थे, 52 members were there. Spread out on the ocean, 1 metre thick ice pack. सब 52 मेंबर्स जो है वो एक मीटर थिक आइस पैक थी। आइस पैक मतलब कि उस, उसकी लेयर के बारे में बात किया जा रहा है, वहाँ तक सब सारे सारे स्टूडेंट्स फैल चुके थे। And creator seals were stretching and sunning themselves on ice floes. मतलब वहाँ की जो सील है उसका नाम है, very important it is, which is found only there in Antarctica. तो ये जो सील है उसका नाम है क्रिबिटर सील। तो वहाँ पे जब, अ, ये सारी ह्यूमन एक्टिविटीज होने लगी and they started walk on ocean, तब जो सील्स हैं वो भी स्ट्रेच आउट होने लग गई। वो उन्होंने सील्स को देखा, उन्होंने देखा उनकी एक्टिविटीज़ कैसी होती है, जो सील्स हैं वो कैसे सर्वाइव करते हैं, और जो, अ, एक हम बोल सकते हैं वाइट लेयर है, this is what it is ocean. अब वहाँ पे क्या होगी, वाइट लेयर ही दिखाई देगी बर्फ की, लेकिन अंडर दैट भी एक्वेटिक जो, अ, हम बात कर सकते हैं एनिमल्स है, प्लांट्स है, तो, अ, वो सारी चीज़ें भी वहाँ पे उन्होंने देखी and they were mesmerised after seeing that. Just like stray dogs do under the shade of a banyan tree. और उन्होंने इसको किसके साथ में एग्जाम्पल दिया है, very important part comes here, क्योंकि क्वेश्चन आ सकता है दैट स्ट्रे डॉग्स क्यों बताए गए थे, why when we are talking about Antarctica, Antarctica में तो ऐसे सारी चीजें नहीं थी। So stray dogs were compared with कार्बेटर सील्स, जैसे कि स्ट्रे डॉग्स जो है वो बनियन ट्री के नीचे घूमते रहते हैं and they do winning. Similarly यहाँ पे सील्स के लिए यूज किया गया था। Okay, and this is the way they might have, I just have imagine they might have walked like this on the ocean and they felt the seals and every each and every aquatic, uh, animals found there. Okay, now in the end, end में क्या होता है, जो तिशानी है thinks about the beauty of the place and wishes that it should remain the same as any change here will have an impact on the entire human life. और, uh, जो सक्सेसफुल रहे, uh, हम बात करते हैं जॉफ ग्रीन, वो सक्सेसफुल रहे because all the students and even from that अगर हम इस दिशानी दोषी की बात करें तो तिशानी को एक्चुअली रियलाइज हो गया। क्या रियलाइज हुआ, देखो that she started thinking about the beauty of the place, कि कितनी ब्यूटीफुल जगह है ये, और विश किया कि ये जैसी है वैसी ही रहे, इसमें कोई चेंजेस नहीं आए due to the impact on the entire human life, कि इसके ऊपर कोई भी चेंजेस नहीं आने चाहिए। She started and she thought about that कि ऐसी सारी चीज़ें जो ह्यूमन, uh, कर रहे हैं और ह्यूमंस की वजह से यहाँ पे भी ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है, एक little little bit of things can change everything here, तो वो सारी चीज़ें इनको माइंड में आ गई and they were aware, more more awaken and enlightened about all these things and उनको समझ में आ गया कि कैसे उन्हें अर्थ को बचाना है and this expedition was, this was the successful one, ये कह सकते हैं। सो, ये पूरा मैंने आपको बता दिया है, चैप्टर का जिस्ट यहाँ पे शेयर कर दिया है यहाँ पे। एंड हमने जान लिया है कि, अ, वॉक ऑन द ओशन में जब उनकी शिप स्टक हो गई तो इस वजह से शिप स्टक होने की वजह से उनको आगे लेके गए थे on and they had a walk. और मेनली हम कैसे प्लैनेट के ऊपर को हार्म करते हैं उस सारे की चीज़ों के बारे में बताया गया है इसके अंदर। Right. So what I feel is, what I feel is like, uh, you are s-, sitting, might be you are sitting in your room or library or you're anywhere, but you are living in a room. Okay, you are compa-, in, uh, enclosed. आप एक रूम में है, कॉम्पैक्ट जगह पे है, तो क्या हम ये सारी चीज़ें समझ पाते हैं? नहीं। That's why it is really important for, uh, uh, students and for every human being कि वो जाकर के एक्चुअली देखे कि क्या है। बहुत सारी बातें, लंबी लंबी बातें जो है वो कही जा सकती है, बहुत सारे आप इंटरव्यूज देख सकते हैं। अब मतलब हम एक रूम में रह के सिर्फ सुन सकते हैं, जो हम सिंपैथी या एम्पैथी की बात करते हैं वो तब तक नहीं आ सकती, हम तब तक अवेयर नहीं हो सकते जब तक हम उस जगह पर जाकर के खुद उसे नहीं देख सकते। Okay, on that note I have example as well that in India हम लोग देख रहे हैं उत्तराखंड का जो जगह है, उत्तराखंड में कितनी सारी डिजास्टर्स हो रहे हैं। Why all this happening? Because of human, right impact, only human impact की वजह से ही हो रहा है। We have seen many movies on that as well. और हम जाते भी रहते हैं आजकल तो लाइक हम लोग रील्स पे, वीडियोस पे भी बहुत सारी चीज़ें देखते हैं कि कैसे ये, uh, ऑल ऑफ अ सडन इतने सालों की मेहनत का बनाया हुआ घर एक, एक सेकेंड में, like within some few seconds वो पूरा डिस्ट्रॉय हो जाता है और पू-, पानी ही पानी है। लाइक, uh, अगर हम बात करें गुजरात की भी, नाउडेज गुजरात में इतनी ज़्यादा हैवी डाउनपोर हो रहा है, इतना हैवी डाउनपोर हो रहा है that all are stuck in their houses only and they can't move out as well. तो मैं ये बात सिर्फ ये बताना चाह रही हूँ कि आप लोग भी थोड़े से अवेयर होए, कोई भी चीज़ अगर आप कर रहे हैं उससे पहले अवेयरनेस लाएं अपने अंदर that whatever you are doing it will give an impact on nature, on earth. So before moving ahead you just have a pledge to yourself कि देखो हम अवेयरनेस के साथ में ज़िंदगी जिएंगे, बिकॉज ऑन दिस नोट जैसे कि जॉफ ग्रीन चाहते थे कि उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो ये सारी चीज़ों को समझे because they are the policy maker. On this note I also want this कि आप मेरे सारे स्टूडेंट्स हैं and you are going to be the policy makers, you are you are the future, you are planning, going to plan the next generation. तो आपको ये सारी चीज़ों का बहुत ध्यान रखते हुए सारी चीज़ों को करना है। Okay, so on this note I have completed this chapter. There is a glossary part which is really very important, बहुत इंपॉर्टेंट है। There are so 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 many new words. तो यहाँ पे मैंने ग्लॉसरी भी ऐड किया है आप ही लोगों के लिए, ताकि आप उन सारे न्यू वर्ड्स को देख के आप कंफ्यूज नहीं हो। Okay, so vessel is a large ship. यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था। अकादमिक सोकोलस्किया की बात करते हैं तो ये क्या था, एक रशियन वेसल ही, इसी की बात कर ले अगर हम, ये शिप का नाम था। इकोस्फीयर्स की बात करते हैं अगर हम तो the part of the universe habitable by living organism. Horizon की बात करते हैं तो होराइजन क्या है, the line where earth surface and sky appears to meet. Horizon जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, क्षितिज कहते हैं, जहां पे ऐसा लगता है कि अर्थ और जो स्काई है वो मीट कर रहे हैं। प्रोफाउंड मीन्स होता है वेरी इंटेंस, इमेंसिटी मतलब extremely large size, isolation separation की बात की जाती है। अमालगमेटेड यहाँ पे भी आया था, अमालगमेटेड का मतलब होता है कंबाइन करना, जोड़ना। सुपर कॉन्टिनेंट्स की बात करें, all the continents when they were near to each other. Super continents कब, जब पैंजियन वाली बात करते हैं, जब वो पास में पास में थे। गोंडवाना लैंड के बारे में मैंने आपको बताया, a southern super continent consisting of India, South America, Antarctica and Africa. Hosting मतलब कंटेनिंग, होस्ट कौन कर रहा था, मतलब वहां पे कितने सारे लोग थे, तो दे वर होस्टिंग 52 मेंबर्स। तो इस तरीके से याद रखिए। फ्लोरा एंड फोना मतलब क्या होता है, एनिमल्स एंड फ्लावर्स के बारे में जब बात की जाती है, प्लैनेट एंड एनिमल लाइफ के बारे में। Thrived means to grow and develop, grass means to understand, mind blogging means overwhelming, it was mind blogging, हम बोलते हैं बहुत ज्यादा आजकल यूज किया जाता है, माइंड ब्लॉगिंग का मतलब क्या होता है। Then microscopic means very small, markers means sign, midges means a small mosquito, midge का मतलब स्मॉल मॉस्किटो है, डिबेट्स मतलब डिस्कशन। गैंग प्लैंक का यहाँ पे भी जिक्र हुआ था, it means a boat that is used to walk between a ship and a shore, क्योंकि उन्हें ओशन पे जाना था तो there was a gangplank जिसको यूज करके वो शिप से कहाँ उतरे थे, शोर पे गए थे ओशन में। Biodiversity very easy, variety of living things and sunning means enjoying the sunlight. कौन, सील्स, सील्स वर सनिंग आया था लाइन, तो they were actually enjoying the sunlight. Okay, so now I have this part and this part says are you all ready. देखो इतना डिटेल में वन शॉट आपको कहीं नहीं मिलेगा। आई नो कि शायद हो सकता है कि ये टाइम को एक्सटैंड कर गया हो, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है चैप्टर, हर एक लाइन यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। If you want, if you just miss one fact तो आपका क्वेश्चन आ जाता है, तो आप परेशान हो जाओगे। सो दैट्स व्हाई Okay, let's start with the questions. Are you all ready? Yes, you all are ready. What was Gondwana? You have to directly answer me A, B, C, D with the answer as well. A, B, C, D के साथ में आंसर लिखेंगे। ये एक स्नो एनिमल का नाम है, एक जायंट ग्लेशियर है, जायंट एनिमल है, या एशियन सुपर कॉन्टिनेंट है। So here the correct answer is D, that Gondwana was a super continent. Now, what's the name of the program author is working with? जो author है, author, who is author? First of all, author is Dishani. Dishani जिसके work कर रही थी जिस program पे, उसका क्या नाम था? A, World Wide Fund, B, the Antarctic and uh, Southern Ocean uh, Coalition, C, Madrid Protocol, या D, Student on Ice. Very well done. I hope that you know very well answer and must have given the answer in the comment section. So here it is D, Student on Ocean. Now I have some uh, question answers जिसमें आपके uh, detail 2 marks का आ सकता है, 4 marks का question आ सकता है. तो short and long all the questions I have for you. Be prepared क्योंकि ये questions important है. For your exam perspective ये PYQs में भी आ चुके हैं, so यहाँ पे आपको याद रखना है the answer. For the narrator, spending 2 weeks in Antarctica is a challenge not only for the body but also for the mind. यहाँ पे मैंने आपको डिस्कस किया था कि 2 वीक्स पे रहना, हम एक वीक नहीं रह सकते, ऐसे समझाया था आपको। So why it is only not only physically but mentally it is very problematic. कैसे ये चीज़ें जो है वो चैलेंज क्रिएट करती है। So for the narrator spending 2 weeks in Antarctica poses not only physical but also mental challenges. अब ये पूरा पूरा हमने क्या किया है, we have taken this line from the question. Why it is important? Because आप अपना आंसर अच्छे से प्रेजेंट नहीं करते हो, you write on only few words, तो आपको पूरे आंसर्स नहीं मिलने वाले। ऑलवेज एग्जामिनर देखते हैं that how you present your answer. She he knows और she knows, examiner knows very well कि आपको आंसर आता ही होगा डेफिनेटली, तब आप लिख रहे हैं या ऐसा कुछ, but presenting is more important. देखो, इफ 2 मार्क्स का क्वेश्चन है तो 1 मार्क अगर लिखा आ जाता है तो that is okay, but 2 marks में से 2 मार्क्स लाना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपका आंसर आपको इंपैक्टफुल रखना है। The extreme and isolated environment of Antarctica pushes the limits of the narrator's body with freezing temperature and harsh winds and difficult terrain. तो यहाँ पे हमने फिजिकल के साथ साथ में मेंटल जो सारी दिक्कतें सामना करना पड़ता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिख ली है कि कैसे फ्रीजिंग टेम्परेचर है, जो हार्श विंड्स चलती है यहाँ पे और डिफिकल्ट होता है train. However the vast emptiness, लेकिन फिर भी यहाँ पे क्या बहुत खाली खाली है, एम्प्टी है पूरा। And desolation of desolation of the landscape also take a toll on the mind, क्योंकि आपको वहाँ पे कोई और दिखाई नहीं देखा। अ टॉल ऑन अ माइंड मतलब एक बहुत अच्छा फ्रेज है जो यूज किया जाता है। You also write these type of phrases if you love to, बहुत अच्छा है, आप अपने आंसर्स में ऐड कीजिए। Evoking feelings of insignificance and introspection, ये क्या करते हैं, ये फीलिंग्स इवोक करते हैं कि ये बहुत इनसिग्निफिकेंट है, बहुत अनइम्पॉर्टेंट वाली चीज है, और इंट्रोस्पेक्शन के बारे में। The absence of familiar human activity, like हम जैसे देखते हैं आसपास में कोई ना कोई चीज ह्यूमन एक्टिविटीज है, प्लांट्स है, कुछ नहीं तो बर्ड्स है, कुछ नहीं तो हम वहां पे देख सकते हैं बच्चों को खेलते हुए, and all the human activities, this was the this was absent there, ये वहां पे नहीं थे। The overwhelming silence can lead to a sense of isolation, वहां पे सिर्फ चुप्पी चुप्पी थी और इससे आप ऐसे आइसोलेटेड फील करते हैं। And introspective again contemplation, making it a mental challenge as well, और इस वजह से ये क्या करता है, मेंटल चैलेंज भी देता है। So a long question can come and you have to answer that in this way only. Moving ahead with the next question. Next question है, how did the Antarctica amaze the writer when he, uh, when she first saw it? Okay, कैसे एंटार्क्टिका को जब पहली बार देखा, मतलब हम कह सकते हैं कि जब पहली दफे वो वहां पे उत-, उतरे थे एंटार्क्टिका रीजन में, तब उनको कैसा फील हुआ था। So when the writer first saw Antarctica, she was amazed by its, she was amazed by its vastness and immense white landscape. वहां पे बहुत वास्ट वास्ट था और सब जगह क्या था, वाइट लैंडस्केप था। It was an endless blue horizon. आपको भी ये तरीका पूछा जा सकता है। Okay, so in your views आपसे पूछा जाए या स्टेट योर आंसर, तो आपको ऐसे सारे वर्ड्स लिखने हैं। एंडलेस ब्लू होराइजन था। The fact that it was isolated from the rest of the world, it created an added sense of wonder and mystery about the continent. So it, it was mysterious as well as, uh, and it, it created an added sense of wonder. So mysterious and wonder, ये दोनों चीजें वहां पे you can find it out. Now the next one is very important, that is why is Antarctica the place to go if we want to study the Earth's past, present and future? Really very important question it is. It, uh, it had been asked earlier as well. और साथ ही साथ में जो ये चैप्टर है उसकी स्टार्टिंग की जो लाइंस है उसमें ही तिशानी दोषी ने बोला है। तिशानी दोषी स्टेटेड दैट कि अगर आपको <clears throat> कहीं जाना है, स्टडी करना है अर्थ का पास्ट, प्रेजेंट और future, so you can go there and study. Starting की लाइंस ही है यहाँ पे। So the Antarctica land mass that was an amalgamated southern super continent called Gondwana dates back to 650 million years. देखो सारे पॉइंट्स मैंने जो समझाए वही रिपीट हो रहा है, तो रिविजन भी हो रहा है आपका साथ ही साथ में। And it can help us understand better the formation of continents and mountains like Himalayas as they are in the modern world. Okay, as they are in the modern world. Uh, its ice cores hold over half million old, uh, carbon records that are vital to study the Earth's past, present and future. So this was all from my side. मैंने आपको पूरा पूरा डिटेल में बताया है, अच्छे से समझाया है। क्वेश्चंस देख लो, जो समरी मैं लेके आई उसमें से सारे क्वेश्चंस के आंसर एज इट इज बनते हैं। सो, इस समरी को, आ, आप 2 से 3 बार रिपीट कर लीजिए, नहीं लगेगा आपको हार्ड, जितना चैप्टर हार्ड लगता है उतना नहीं है ये चैप्टर हार्ड, आपको बस फैक्ट्स को याद रखना है। Okay, so on this note I just wish you all the very best for your exams and definitely before moving ahead use just like this and share with everyone so that it can help everyone. Thank you and bye.